कि अजीब आजमें भाई अकबार भी रोज मंगवाता है पढ़ता भी नहीं है चलो पूछते हैं आज क्या दिक्कत है कोई है कि अरे केसे आदमियों सराप पेसे लगवने का ज्यादा सोक है क्या जब अकबार लेते ही नहीं हो तो मंगवाते क्यों ओर रोज ऐसी बात नहीं है बेटा ऐसा मैं जान बूझकर करता हूं जान बूझकर अरे अकबार बंद करने का इरादा है क्या अरे बेटा अकबार बंद को ऐसे विदा होगी समय भी खराब होगा मैं सुबह सुबह एक बार बांटता हूं फिर दियाडी पर जाता हूं ऐसा करूंगा तो कैसे चलेगा सर्थ हाँ बेटा इस काम में तुमारे परती दिन पांच मिनिट खराब होगे सुबह थोड़ा जल्दी उठके ये पांच मिनिट निकाल लेना यार मैं तुमारे पांच मिनिट फरी में नहीं लूगा बेटे इस पांच मिनिट का मैं तुम्हें पैसा दूगा क्योंकि मैं जानता बेटा फरी मैं तो खुद की ओलाद भी वक्त नहीं देती तुम तो पराये हो मैं तुम्हें महिने के तीन अज़ार रुपए दूगा इस काम के मेरे को साथ रखते हैं ना मेरे साथ रहना पसंद करते हैं तीन साल पहले बीवी का देहान थो गया अब इस अतने बड़े घर में अकेला ही रहता हूं बेटा कभी ऐसा दिन आये कि तु दर्वाजा खटके टाहर में कोई पर्तिक्री आई नहीं दू दर्वाजा नहीं कोलू तु बेटा तु फूलिस को फाल कर देना और इस पर्ची में मेरे दोनों बेटों के नंबर उन्हें फाल कर देना कि तेरे बाप कांतीम सनस्कार करना है आजाओ अफ कि इसहीलिए यह सब कर रहा हूं बेटे मैं अरे सर आप तो इमोशनल होगे, मैं इस काम के पैसे थोड़ी लूँगा, कल से मैं दस मिनेट पहले आउँगा, और आप से बात करूँगा, आपके हालचाल पोचूँगा, फिर जाऊँगा, पर एक दिमाग में सवाल गूम रहा है सर, पूछो बेटा, और तो सब ठीक है सर, अभी आप जिन्दा हो, आपको जूरत है, फिर भी वो आप से मिलने नहीं आ रहे हैं, अन्तिम संस्कार पर आजाएंगे, इसकी क्या गारंटी है? हाँ बेटा, गारंटी है, मेरे अन्तिम संसकार पर वो पक के आएंगे, दोनों बेटे आएंगे, लोग लाज के डर से नहीं आएंगे वो, लोग लाज के डर नहीं लगता, ये जो करोडों की संपती है ना, इसको बेच के बटवारा करने के लिए आएंगे है, तब अन्ति अगर की कानी है कल मिलते हैं दस मिनट पहले अभी तो थोड़ा लेट हो रहा हूंगा है अब नौस होते पराए अच्छे होते हैं अज़ा अज़ा